नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त धनराज ताजी फिर आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। साथियों, आज का वीडियो अपना vetalgin injection के ऊपर। vetalgin injection के बारे में पूरा डिटेल से बताऊंगा साथियों कि ये वेटनरी फील्ड में इतना ज़्यादा यूज में क्यों लिया जाता है, इसको किन किन रोगों में लगाते हैं, किस रूट से लगाते हैं, किस पशु में नहीं लगाना चाहिए और इसकी डोज क्या है, सब कुछ आपको डिटेल से वीडियो में बताऊंगा साथियों, इसलिए बने रहिए मेरे वीडियो में। अब चलते हैं अपने वीडियो की ओर बिना टाइम खराब किए। तो साथ ही vetalgin injection के अंदर साल्ट आता है Analgin, और इस injection का उपयोग किया जाता है ज़्यादातर जैसे आपका पशु हीट स्टेज में आ गया या हीट स्ट्रोक में, जैसे यदि आपका पशु बहुत ज़्यादा हाँफ रहा है या सांस लेने में तकलीफ हो रही है और यदि आपके पशु का टेम्परेचर बढ़ गया है, तो इन सभी चीज़ों के अंदर जो ये vetalgin injection है इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है साथियों। और यदि आपके पशु में जैसे मुंह में झाग आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मुंह से लार टाइप गिर रही है या गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा हाँफ रहा है पशु, या किसी भी प्रकार का पेन है आपके पशु में, किसी प्रकार का दर्द है, पेट दर्द है, तो उसमें भी इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है साथियों। और आप और आपके पशु में किसी प्रकार का दर्द हो, कोई भी ऑर्गन में दर्द हो या एक्यूट या क्रोनिक जो आर्थराइटिस है आपके पशु के जैसे जोड़ों में किसी प्रकार का दर्द हो, आपके पशु को उठने बैठने में दिक्कत आ रही हो, चलने में दिक्कत आ रही हो, लंगड़ा के चल रहा हो या पुराना दर्द हो जोड़ों में, तो उसमें इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है साथियों। जोड़ों से संबंधित किसी प्रकार का दर्द हो साथियों, जो vetalgin injection है इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है दर्द में। और साथ ही आपका पशु जैसे रूमेटिक कंडीशन में हो, गठिया रोग हो गए, तो उसमें भी साथ ही इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यदि आपने बहुत सी बार देखा होगा बहुत सी स्थिति में कि जैसे पशु कहीं पे गिर जाता है तो उस वजह से चोट आ जाती है और कई बार मसल्स फट जाती है पशु की, उससे बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उसमें भी साथ ही इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है vetalgin injection का। आपके पशु में किसी प्रकार की नर्वाइकल डिजीज है या किसी भी तरह से आपके पशु की नस खिंच गई है, इस वजह से अगर आपके पशु को उठने बैठने में दिक्कत आ रही है तो उसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट है साथ ही इस injection का उपयोग किया जाता है vetalgin का। यदि आपके पशु में टेंडोवेजाइनिस है, आपके पशु में वेजाइना में किसी भी संक्रमण की वजह से सूजन आ गई है, स्वेलिंग आ गई है, तो उसमें भी इस vetalgin injection का उपयोग किया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है साथियों। यदि आपके पशुओं में किसी भी कारणवश ग्रास नाल में सूजन आ गई है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो उस स्थिति में vetalgin injection का प्रयोग किया जाता है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है साथियों। यदि आपके पशु का जैसे पूरा शरीर जकड़ गया है, चल फिर नहीं पा रहा है बिल्कुल भी, तो उस स्थिति में साथियों vetalgin injection का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यदि आपके पशुओं में किसी प्रकार का गैस्ट्रिक इन्फेक्शन हो जाए तो उसमें भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इसका। यदि हमारे छोटे पशु जैसे डॉग है, अगर उसमें उल्टी होती है, वोमिटिंग होती है, तो उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है साथियों और काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है इसका।
और साथियों, अब मैं इसकी डोज रेट बता देता हूँ। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और आपको एक पशुओं से जुड़ी किसी प्रकार की समस्या का समाधान चाहिए या मेडिसिन से रिलेटेड किसी प्रकार की सही और सटीक जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो घंटी वाला बटन दिख रहा है इसमें ऑल वाला ऑप्शन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। अब चलते इसकी डोज रेट की ओर, जो vetalgin injection है। साथियों, जैसे हमारे लार्ज एनिमल है, जैसे गाय है, भैंस है, उनके अंदर इसकी डोज होती है साथियों चार एम एल पर पचास किलो बॉडी वेट, मतलब पचास किलो पे आपको चार एम एल लगाना है साथियों इसको लार्ज एनिमल में। जैसे साथियों हमारा पशु जैसे चार सौ किलो बॉडी वेट से ऊपर है तो जो ये तैंतीस एम एल के वाइल आती है ये आप पूरी लगवा सकते हैं। और ये ज़रूर इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है कि साथियों जैसे घोड़ा, घोड़े, हॉर्स होते हैं उनके अंदर इसकी डोज दुगनी हो जाती है। घोड़े घोड़े में vetalgin injection को बीस एम एल से लेकर साठ एम एल तक लगाया जाता है साथियों। और जैसे छोटे बछड़े बछड़ी है उनमें पाँच से दस एम एल प्रयोग किया जाता है इसको। और जैसे बकरे बकरी है, भेड़ है तो उनके अंदर इसको दो से और सात से आठ एम एल तक लगाते हैं साथियों। और जैसे पिग होता है उसमें बॉडी वेट के हिसाब से दस एम एल से तीस एम एल तक इसको प्रयोग कर सकते हैं अपन। और साथियों डॉग में इसको एक एम एल से और पाँच एम एल तक लगा सकते हैं। और ये इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है कि साथियों पिग में ओनली फॉर इसको I am ही लगाते हैं, आई वी नहीं लगाते हैं। और अदर एनिमल्स में आप इसको आई वी और I am दोनों रूट से लगा सकते हैं। और आपको अगर आई वी और I am लगाना सीखना है तो मेरे दोनों वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जो थंबनेल दिख रहे हैं आप जाके देख सकते हो कि आई वी कैसे लगाते हैं और I am कैसे लगाते हैं। और साथियों मेरे सभी पशुपालक भाइयों से एक रिक्वेस्ट है कि आप injection पशु चिकित्सक की देखरेख में ही लगवाएं, आप खुद डॉक्टर बनने की कोशिश ना करें। मेरा काम है सिर्फ आपको नॉलेज देना, ना कि आप खुद डॉक्टर बनो। और साथियों दो बातें इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखनी है हमेशा कि इस injection को सब कट बिल्कुल भी प्रयोग में नहीं लेना है भूल कर भी, और कैट में बिल्कुल भी इस injection को प्रयोग में नहीं लेना है बिल्ली में। और साथियों जैसे रुधिर से संबंधित कोई भी बीमारी है ज़्यादा तो उसमें आप इसको प्रयोग ना करें साथियों। और ये एक प्रेगनेंसी सेफ injection है, इसको आप आराम से प्रेग्नेंट पशु में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और साथियों इस injection को लगाने के बाद ये ज़रूर इम्पोर्टेंट ध्यान रखें कि जो मीट वाले जो पशु होते हैं जिनका मीट प्रयोग में लिया जाता है उनका मीट आपको लगभग बारह दिन तक प्रयोग में नहीं लेना है ये injection लगाने के बाद में। और साथियों दूध भी आप पशु का गर्म करके प्रयोग में ले दो दिन तक अगर आप ये injection लगा रहे हो कोई भी पशु को तो। और साथियों जो ये vetalgin injection है इसको आप ज़्यादा धूप में ना रखें, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है। इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आपको रखना है।
और साथियों, मैंने लगभग सभी बातें बता दी है और फिर भी अगर आपके कोई भी डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दिया करो और कमेंट ज़रूर कर दिया करो साथियों, ताकि उससे मेरे को मोटिवेशन मिले और मैं आपके लिए और अच्छी से अच्छी बेहतर से बेहतर जानकारी वाला वीडियो लाता रहूँ साथियों। Thank you all of you, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।